हमें सोचनी और समझनी क्या आवशक्ता है एक कारण मैं ज़्यादा चीज़ों में नहीं जाना चाहता है इतना समय भी नहीं होगा कि भारत विदेशों से इतना नहीं हरा अंग्रेजों ने भारत के खिलाफ कोई लड़ाई ऐसी नहीं जीती जिसमें कि अंग्रेजों की फौज में भारती सिपाही नहीं थे चाहे वो पहले बंगाल नेटिव आर्मी थी 1857 के अंदर में सिखों और गुर्खास ने उनका साथ दिया जब सिखों से लड़ाई हो रही थी तो बाकी लोगों ने उनका साथ दिया हमेशा नेटिव आर्मी उनके साथ थी जब जब आक्रमान वेस्ट से हुआ चाहे वो पार्थिंस थे चाहे हून थे चाहे मंगोला ये बाद में मुगला थे तो लश्कर कहां बने वो तो थोड़े सो लोग आए थे लश्कर बने काबल में जिस वकद तो इस्लामाइज भी नहीं हुआ था लहौर में सरहंद में हिंदुस्तानियों को हराया है तो हमेशा हिंदुस्तान के लोगों ने साथ नहीं दिया देश का और दर्द है तो केवली सी बात का भारत के इतियास में अगर दर्द केवली इस बात का नहीं है कि विदेशों ने हमारे साथ क्या किया उनका तो हम मकाबला कर लेते दुख इस बात का था कि हमारे सबी लोगों ने साथ नहीं निभाया और साथ नहीं दिया और इसकी फिलिंग आज भी मुझे इस देश में होती है और भारत को अंतरी बाई शक्तियों से जो सबसे बड़ा खत्रा है वो खत्रा इस बात का है कि हमारे अपने लोग ही कहीं राष्ट की सुरक्षा राष्ट की अस्मिता राष्ट के गौरव का सौदा न कर बैठें अपने आज के सुख के लिए अपने भविश्य को अंदकार मैंना कर दें और इसके लिए जो जाग रुकता चाहिए इसके लिए जो ताकत पैदा करनी है वो ताकत केवल समाज के अंदर भी पैदा की जा सकते है उसको केवल आप लोग कर सकते हैं यह वो केवल आज़